हमारी एक आदत होती है कि हमको अगर किसी चीज में जीत मिल गई तो हम उसी चीज का फॉर्मूला बना लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए कि अगर क्रिकेट मैच हो रहा है, ठीक है, आप एक बार जीते, दो बार जीते, पांच बार जीते, तो आप वो जो जीत जिस तरह से जीत रहे हो ना उसका फॉर्मूला बना लोगे, एक उसका एक एक रेसिपी बना लोगे कि यही करने से मैं बार बार जीतता हूं। तो आप सेम टीम को खिलाओगे, मतलब सेम प्लेयर्स को खिलाओगे मैच में, सेम टेक्निक हर बार इस्तेमाल करोगे, सेम स्ट्रैटेजी बनाओगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आपके सामने ओपोनेंट क्या है। सिमिलरली अगर मूवीज में देखें तो कोई एक, आप मान लो किसी पिक्चर के प्रोड्यूसर हो, आपने एक पिक्चर बनाई, वो बहुत सुपर हिट हो गई, तो ये बहुत कॉमन होता है कि लोग उसी का फिर सीक्वल बनाते हैं, उसी का उसी का सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट, क्योंकि वो पिक्चर हिट हुई है तो आपको पता है कि ये हिट हुई है तो यही चीज वापस करेंगे तो फिर से हिट हो जाएगा। तो ये किसी एक दो इंसान की नहीं, आई थिंक ये इंसानों की ओवरऑल एक जनरल टेंडेंसी होती है कि हमको फॉर्मूलाज में स्टिक करना, एक रेसिपी बना के उस पर ही फिक्स रहना हमको बहुत पसंद आता है। और अगर हम इंसानों की बात कर रहे हैं तो मिलिट्री जनरल्स भी अलग नहीं है, वो भी इंसान होता है अल्टीमेटली। तो उनका भी रहता है कि अगर हमने एक लड़ाई जीती तो उसी स्ट्रैटेजी को बार बार इस्तेमाल करेंगे। एक अंग्रेजी में कोट भी है that if it ain't broke then don't fix it, मतलब आपके तरीके में कोई कोई गलती नहीं है अगर, तो उसको फिक्स नहीं करना चाहिए, उसको चेंज नहीं करना चाहिए। क्या ये आदत हमारा फायदा कराने के बजाय हमारा नुकसान कराती है क्या? इसी के बारे में आज का वीडियो है। कहानी शुरू होती है साल 1605 में जापान में एक आदमी से, एक सैमुराई से। इस आदमी का नाम है miyamoto Musashi. ये एक सैमुराई था और इसको बचपन से ही तलवारबाजी का बहुत शौक था। तो जब ये सिर्फ तेरह वर्ष का था तो इसने एक डुएल किया। डुएल मतलब किसी और दूसरे किसी योद्धा के साथ वन ऑन वन फाइट करते हैं तलवार से, वो इसने किया और उस फाइट में जीत गया। तो ऐसे ही धीरे धीरे करते करते इसकी जो फेम है वो बढ़ने लगी और लोगों को ये मालूम पड़ने लगा कि भाई Musashi नाम का एक समुराई है, वो बहुत अच्छा फाइटर है और बहुत यंग है अभी। तो साल 1605 में Musashi हो गया था 21 इयर्स का, और अभी तक आते आते इस साल तक इसकी एक अच्छी खासी रेपुटेशन बन चुकी थी कि ये तलवारबाजी बहुत अच्छी करता है। तो इस साल में एक दूसरे फाइटर ने जिसका नाम था मातासी चिरो, उसने इसको चैलेंज किया डुएल के लिए। अब ये जो मातासी चिरो था ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है क्योंकि ये याशिओका नाम की एक फैमिली थी जापान में, उस फैमिली का ये मेंबर था। और मातासी चिरो ने इसलिए Musashi को चैलेंज किया था क्योंकि 1605 के ही साल में इसके कुछ पहले, कुछ कुछ महीने पहले Musashi ने मातासी चिरो के फादर को और बाद में उसके चाचा को, इन दोनों को इसने वन ऑन वन डुअल में हराया था, उनको मार दिया था। तो ऑब्वियसली मातासी चिरो के लिए बहुत ही बहुत खराब बात थी कि तो उसका उसके फादर मर गए। उसके अलावा एक एक गौरव की बात भी थी क्योंकि वो फैमिली, याशिओका फैमिली जो थी वो तलवारबाजी के लिए फेमस थी, तो उनके लिए एक बहुत बड़े, उनके अहम के ऊपर बहुत बड़ी चोट थी और बहुत बेइज्जती की बात थी उनके लिए। तो इसलिए इन्होंने प्लान किया कि इसको हम एक डुअल के लिए इन्वाइट करते हैं। अब जो Musashi के दोस्त थे उन्होंने कहा कि भाई ये तुझे जो लड़ाई के लिए इन्वाइट कर रहे हैं ये नॉर्मल डुअल होगा नहीं, ये लोग हारे हैं तेरे से बार बार, तो ये किसी तरह से तेरा बदला लेने की कोशिश करेंगे और तेरे को अलग तरीके से ना, इनएथिकल तरीके से तेरे को मारने की कोशिश करेंगे। बट Musashi ने कहा कि अब मुझे इन्वाइट किया है, मुझे चैलेंज किया तो जाना तो पड़ेगा ही।
ये जो माता शिचिरो का एक्चुअली प्लान था कि वो डुएल नहीं करने वाला था, वो एक्चुअली इसको एम्बुश करके मारने ही वाला था। तो उसने कहा क्या कि हम डुएल करेंगे रात के टाइम। उसने रात के टाइम Musashi को बुलाया और Musashi को लगा कि कुछ तो दाल में काला यार, रात में कौन डुएल करता है, बट फिर भी उसने इस प्रपोजल को स्वीकार किया। Musashi की एक टेक्निक थी, वो जब भी किसी डुएल में जाता था लड़ाई करने के लिए तो हमेशा वो जो टाइम होता था डुएल का उसके बहुत लेट पहुंचता था वो। उसकी हमेशा आदत थी कि वो डिले करेगा ताकि जो उसका ओपोनेंट है वो वेट करे वहां पे, और वेट करते करते फ्रस्ट्रेट हो जाए पूरी तरह और गुस्सा आ जाए उसको, ताकि जब वो फाइट करे तो उसका फोकस हिला रहे, वो प्रेजेंट के ऊपर फोकस ना कर पाए। ये टेक्निक हर बार लगाता था Musashi, और एक्चुअली Musashi की ये आदत एक्चुअली प्रचलित हो गई थी, लोगों को पता था कि ये हर बार ऐसे ही करता है। तो माता शिचिरो को पता था कि ऐसा लेट करने वाला है, तो उसने कहा कि हम लोग टाइम पे पहुंचेंगे, हमको पता है कि लेट आएगा और हम जाके इसके लिए एम्बुश कर लेंगे। तो माता शिचिरो अपने सारे अपने साथ बहुत सारे लोगों को लेके गया, एक टीम बना के लेके गया। और जब वो वहां पे पहुंचा तब उन्होंने देखा कि हाँ, Musashi पहले ही पहुंचा हुआ था, वो पेड़ के पीछे अंधेरे में छुपा हुआ था। और जैसे ही लोग यहाँ पे आए, अचानक से बाहर आया Musashi और उसने बोला कि मैं बहुत देर से वेट कर रहा हूं, और उसने सीधे अपनी तलवार निकाली और माता शिचिरो को उसने मार दिया। जो माता शिचिरो के साथ बाकी आदमी थे वो एकदम कंफ्यूज हो गए कि अचानक से कहां से आया, और जब तक वो रिस्पॉन्ड कर पाते, उस पर अटैक कर पाते, तब तक उसने माता शिचिरो को मारने के बाद इन सारे लोगों को मार के वहां से निकल गया। और एक और जीत हुई Musashi के नाम। इस जीत के बाद जब याशियोका फैमिली के तीन लोगों को उसने मार दिया था तो उसकी रेपुटेशन बहुत बढ़ गई, और वो इक्कीस साल का था, बहुत यंग था। इस वजह से लोगों को लगने लगा कि यार ये बंदे में कुछ बात है, और Musashi भी, उसको भी एक मन में आने लगा कि हाँ भाई इसमें कुछ तो बात है। और उसने फिर ट्रैवल करना शुरू किया। वो ट्रैवल करता था जगह जगह पे और सुनता था कि कहीं पे भी कोई अच्छा फाइटर है तो उसको चैलेंज करता था कि इसको मैं चैलेंज करूंगा, उसको हराऊंगा और मेरी रेपुटेशन और बढ़ेगी। तो ऐसे ही वो घूमता था। तो एक बार अपने ट्रैवल्स के दौरान उसको एक और एक फाइटर का नाम सुनाई पड़ा, उसका नाम था बाइकन। और इसकी खास बात यह थी कि इसके वेपन्स बहुत अलग टाइप के थे। ये दो वेपन्स इस्तेमाल करता था, एक हाथ में उसके होता था हसिया टाइप, उसको सिकल कहते हैं इंग्लिश में, आ, हिंदी में तो मतलब ऐसा एक डंडा सा रहेगा, उसके आसपास ऐसे गोल सा लगा रहता है, या फिर वो अलग शेप का भी हो सकता है, बट छोटा वेपन होता है वो। दूसरे हाथ में जो उसका जो एक्चुअली का मेन वेपन था, जिससे सब लोग डरते थे, वो था कि उसके पास एक लंबा चेन रहेगा और उसके साथ एंड में उसके लगी रहेगी एक बॉल सी, मतलब जिसमें कांटे लगे रहते हैं ना, जैसे पुराने के जमाने में फाइटर्स होते थे, ग्लैडिएटर पिक्चर में देखा होगा आपने। इसमें जो फाइटर है वो अपनी चेन को जोर से घुमाएगा तो पहले मोमेंटम बनाएगा, वो एंगुलर मोमेंटम, उसके बाद जोर से मारेगा, और जब सामने वाले को लगेगी तो एक तो रीच इतनी होती है उसकी, इतना दूर तक वो मार सकता है, तो जो सामने वाला फाइटर वो नजदीक ही आ नहीं पाता। तो ये इसका वेपन था, बहुत फेमस था, और इस वजह से बाइकन से लोग डरते थे कि यार इससे हम डुअल करने नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत बुरी तरह मौत होती है। जब Musashi को पता चला तो उसने कहा ठीक है, चैलेंज किया उसने बाइकन को। और जब वो उनका दिन, समय, तिथि सब जब डिसाइड हो गई, जब वो वहां पहुंचे लड़ाई करने के लिए, तो वहां पहले से पहुंचा हुआ था बाइकन और Musashi फिर लेट आया।
जब लेट आया तो गुस्सा हुआ बाइकन को कि यार ये क्या लेट क्यों आ रहा है, जबकि वो हमेशा लेट आता था। फिर भी मतलब आप पुराने जमाने में जो फाइटर्स होते थे उनका एक गौरव होता था कि उनकी कोई रिस्पेक्ट होती थी, और कैसे हमको डिसरिस्पेक्ट कर रहा है लेट आके। तो ये कुछ ना कुछ किसी ना किसी एंगल पे ये हर्ट ही करता था सामने वाले फाइटर को। और सबसे कमाल की बात है कि वो लोग जो सामने वाले फाइटर थे वो हमेशा टाइम पे आते थे, उनको भी लेट आना चाहिए, बट पता नहीं कैसे आप, आपकी आदत होती है तो आप पहुंचते ही हो टाइम पे। ये लेट गया और फिर उसके बाद ये हमेशा Musashi एक तलवार से फाइट करता था, बट इस बार वो दो तलवार लेके आया। एक तलवार नॉर्मल साइज की थी, एक तलवार लंबी थी। जब बाइकन ने देखा कि ये दो तलवार लेके आ रहा है तो उसको थोड़ी सी हैरानी हुई, क्योंकि कभी भी डुअल्स में कोई भी फाइटर दो तलवार को लाते हुए उसने कभी देखा नहीं था। तो उसको लगा कि यार ये कुछ अलग दिख रहा है मेरे को। और नॉर्मली बाइकन पहले चार्ज करता था, पहले अटैक करता था, उसके पास ये रीच थी ना, तो दूर से ही मारता था वो। इस केस में पहले चार्ज किया Musashi ने, वो उसके पास जब मारने के लिए उसको गया तो बाइकन पीछे हो गया और उसने अपना घुमा ही नहीं पाया, उसको ओपनिंग नहीं मिली घुमाने के लिए। इससे पहले कि बाइकन अपना ये जो उसके पास ये जो लंबा चेन था उसको घुमा के वो मोमेंटम ले पाता, उसके पहले ही Musashi ने पहले अपनी छोटी तलवार से एक बार उसको टक्कर मारी और जब वो डिसबैलेंस हुआ तो अपनी लंबी तलवार से उसने सीधे उसको घोंप दिया। और इस तरह से बाइकन का भी अंत हुआ Musashi के हाथों। बाइकन की लोगों की नजर में बहुत रिस्पेक्ट थी, उसके पास इतना खतरनाक वेपन था। तो इस जीत के बाद Musashi की रेपुटेशन और बढ़ी। फिर वो ट्रैवल करता गया और उसको एक और फाइटर मिला फिर, और इस फाइटर को कहते हैं कि इसका अल्टीमेट टेस्ट था। इस फाइटर का नाम था सासाकी, और इस बंदे ने Musashi को चैलेंज किया लड़ाई के लिए। इस फाइटर की खास बात यह थी कि इसके पास एक बहुत लंबी तलवार थी और लोग इस तरह से कहानियां बनाते थे उसकी तलवार के बारे में कि उसकी तलवार में ही बहुत दम है, मतलब अगर किसी भी फाइटर के हाथ में तलवार रहेगी तो वो तलवार जिताएगी ही। इतना खौफ था सासाकी का। और जब सासाकी ने इसको जब चैलेंज किया तो लोगों को लगा कि Musashi का यहाँ पे अब उसका अंत हो जाएगा। सासाकी भी बहुत चालाक था, तो उसने क्या किया, उसने उसको इनवाइट किया Musashi को अपने घर के पास या कहीं और नजदीक इनवाइट नहीं किया, उसने अपने एक बीच पे इनवाइट किया उसको। और वहां पे बहुत ऑडियंस थी उसका, उन लोग के डुअल को देखने के लिए, तो वहां पहुंच गया। और एक बार फिर Musashi जो है एकदम लेट करके, मतलब पहले दस मिनट हुआ, बीस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटे के बाद Musashi बीच पे अपनी बोट लेके धीरे धीरे आ रहा था। ऐसा वो और को चप्पू बोलते हैं जिसको हम लोग, उसको ऐसा चला के वो आ रहा था। और जब उन लोगों ने देखा कि यार ये ये Musashi आ रहा है अकेले, ये इतना फाइटर है यहाँ पे, ये इतना अपना पूरा वेशभूषा में तैयार है लड़ाई करने के लिए, ये यार क्या है ये। और जब वो उतरा बोट से तो उसके पास कोई वेपन भी नहीं था। उसके पास एक छोटी सी एक हाथ में एक, एक तरफ उसके पास वेपन था, दूसरी तरफ एक जो उसने जो उसका चप्पू था ना, और और को उसने बना लिया था, उसको उससे लेके वो लड़ाई करने के लिए आ गया।
और उसकी जो वेशभूषा थी Musashi की, उसने पहना क्या था, सर पे एक गंदे से टावल की ना उसने एक पगड़ी सी पहनी हुई थी, और कोई भी मतलब उस ओकेजन को सूट करने के लिए उसने अपने आप को ढंग से अच्छी तरह से उसने वेशभूषा पहनी ही नहीं थी। और सामने से जो बंदा था वो पूरा एक रिस्पेक्टेबल वॉरियर था, तो उसको बात गलत लगी। पहले तो तू लेट आ रहा है, उसके बाद तूने ये क्या मेरे मेरी इज्जत नहीं कर रहा, तूने क्या पहना हुआ है, तूने ढंग से जो गियर होता है वॉरियर का तूने वो भी नहीं पहना। और उसके बाद Musashi ने उसको कुछ इंसल्टिंग कमेंट्स भी किया, मतलब उस पर उसको ना एक ऐसा चढ़ाते हो ना तो कुछ कमेंट कर देते हो, वो भी किया उसने। तो ये एकदम गुस्सा हो गया और सासिकी और इसकी लड़ाई फिर शुरू हुई। इन लोगों की लड़ाई बहुत देर तक चली, बट किसी को ये उम्मीद नहीं थी कि सिर्फ ओर जो था उसका, वो एक्चुअली उसने ओर को, उसका एंड जो था उसको बहुत पैना बना के रखा था। तो पहले उसने जो थोड़ी शुरू में जो लड़ाई हुई उसमें उसने अपनी छोटी तलवार को यूज करके उसको डिफेंड किया, और वो लंबा ओर लेके उसकी तलवार से जो बहुत लंबा था उससे उसने उसको घोंप दिया, और इस प्रकार सासिकी का भी अंत हुआ। सासिकी वाली फाइट Musashi की जिंदगी की सबसे बड़ी फाइट मानी जाती है, क्योंकि सासिकी भी कभी एक जमाने में बहुत ही खूंखार वॉरियर हुआ करता था। तो जब सासिकी को हराया Musashi ने, तब इसके बाद Musashi की रेपुटेशन अनबीटेबल हो गई कि इसको हरा ही नहीं सकता कोई, he is an unbeatable warrior. और इसीलिए Musashi एक लेजेंड बनके हमेशा के लिए समुराइज की दुनिया में अमर हो गया। अगर आप ये इन तीनों कहानियों को देखें, इन तीनों जो जो डुअल्स हुए उनमें अगर आप देखें तो आपको एक पैटर्न नजर आएगा। पैटर्न ये है कि Musashi ने किसी भी लड़ाई में अपनी टेक्निक को रिपीट नहीं किया। उसकी विनिंग टेक्निक थी, हर बार हर बार जीता वो, बट अगली लड़ाई में उसने उस टेक्निक को इस्तेमाल नहीं किया। बिल्कुल नया Musashi बन के हो गया, बिल्कुल अपने आप को उसने रीइन्वेंट किया। और जो उसका ओपोनेंट था वो ये सोच के लड़ाई में आ रहा था कि हाँ इसने पिछली बार ऐसा किया था ना तो हम कुछ ऐसे ही वापस करें, बट वो हर बार अपने ओपोनेंट को सरप्राइज करता था। पहली लड़ाई में माता जीरो को लग रहा था कि ये बहुत लेट आएगा, तो उसने एम्बुश बनाने के लिए अपनी आर्मी को लेके गया था, बट वो पहले से आके बैठा था वहां पे और उसने अटैक कर दिया। दूसरी लड़ाई में जो बंदा था वो सोच रहा था कि ये आएगा एक तलवार लेके, इसको मैं हरा दूंगा, तब यहाँ ये दो तलवार लेके चला गया। और ये उसने बाइकन ने कभी देखा ही नहीं था कि कोई दो तलवार से लड़ रहा है डुअल में। तीसरे केस में जो सासिकी था उसको लग रहा था कि ये आएगा और हम अपनी बैटल करेंगे, इसमें ये एक एक तो, एक तो डिले इसने किया इतना, उसके बाद इसने मेरी बेइज्जती की, उसके बाद ये कैसे पहन की उल्टा सीधा कपड़ा पहन के आया और कोई वेपन भी ढंग का लेके नहीं आया, बस ये और पकड़ के आ गया। तो उसको लग रहा था कि मेरी बेइज्जती कर रहा है। और उस केस में भी Musashi ने सामने वाले जो उसका जो ओपोनेंट था उसके फोकस को उसने डिस्ट्रॉय कर दिया। हर बार उसने अलग टेक्निक इस्तेमाल की, इसीलिए कभी पता ही नहीं चल पाया उसके ओपोनेंट को कि ये करने क्या वाला है। और ये सिर्फ एक वॉरियर की बात नहीं है, बड़े बड़े दुनिया में जितने मिलिट्री जनरल्स हुए हैं वो अगर बहुत ही सक्सेसफुल रहे हैं तो उसमें हमेशा आप ये पैटर्न देखोगे कि सामने वाले को वो सरप्राइज करते थे। अगर आपके पास एक बहुत छोटी आर्मी भी है फिर भी आप एक बड़ी आर्मी से टक्कर ले सकते हो अगर आप उनको सरप्राइज करने में कामयाब हो गए।
ये बार बार हुआ है हिस्ट्री में। और अगर वर्ल्ड वॉर टू की बात करें तो Erwin Rommel ने नॉर्थ अफ्रीकन कैंपेन में ही किया था। वो बहुत कम रिसोर्सेज लेके गए थे एलाइड फोर्सेस के अगेंस्ट नॉर्थ अफ्रीका में, बट जब Erwin Rommel एक्सियल फोर्सेस को लीड करते हुए आया लिबिया में, उसके बाद एक्सियल फोर्सेस के लिए पूरी तरह बैटल चेंज हो गया। वो जीतने लग गए, वो ऑफेंसिव पे आ गए, क्योंकि इसके पहले एलाइड फोर्सेस को लग रहा था कि वो जीत जाएंगे, बट Erwin Rommel ने इतना सरप्राइज वो अटैक करता था और हमेशा कहीं अनएक्सपेक्टेड तरीके से अटैक करता था कि सामने वाले को कभी पता ही नहीं चला कि नेक्स्ट अटैक करेगा कहां। और यही रॉमल के सक्सेस का सबसे बड़ा रीजन था और इसीलिए उसको डेजर्ट फॉक्स कहते थे, क्योंकि वो फॉक्स की तरह अचानक से अटैक करता था। Erwin Rommel का जो पूरा नॉर्थ अफ्रीकन कैंपेन का जो जर्नी था उसके बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर सिर्फ मिलिट्री जनरल से हटा के और बात भी करें तो अगर आप सोचो तो पर्सनल लाइफ में भी बात अप्लाई होती है। अगर हम कोई चीज सही से कर लेते हैं, कहीं हम जीत जाते हैं, हम सक्सेसफुल हो जाते हैं, तो हम उसी टेक्निक को बार बार लगाने की कोशिश करते हैं, बट फिर एक पॉइंट पे आके वही टेक्निक आपको धोखा देती है, आपका नुकसान करवा देती है। जैसे मैंने शुरू में कहा, अगर आपकी क्रिकेट टीम जीत रही है तो आप सोचोगे कि वही टीम फिर से आप खिलाओ, बट ऐसा नहीं होता। आपको सामने वाली टीम को देखना होता है कि क्या उनकी स्ट्रेंथ्स हैं और उनकी स्ट्रेंथ के हिसाब से अपनी टीम आपको बदलनी होती है उनको काउंटर करने के लिए। बट ये भी बात है कि सब में इतनी हिम्मत नहीं होती। अगर आपकी टीम लगातार जीत रही है और आपने लास्ट मोमेंट में आके टीम को चेंज कर दिया, तो अगर फिर अगर आप हारे तो पूरी दुनिया आपके ऊपर टूट पड़ेगी कि तूने टीम क्यों चेंज की, तो तू जीत रहा था। तो इसलिए आसान नहीं होता। बट इसीलिए जो भी ऐसे बड़े बड़े जनरल्स हुए हैं उन्होंने एक्चुअली बहुत रिस्की स्टेप्स लेके अपनी आर्मीज को जिताया है। नेपोलियन इसका एक बहुत ही कमाल का एग्जाम्पल है कि वो हर बार एनिमी को सरप्राइज करता था। ट्रेनिंग बहुत जरूरी होती है आर्मी के लिए, बट ट्रेनिंग इस तरह से नहीं होनी चाहिए कि आप अपना दिमाग प्रेजेंट में लगा ही नहीं रहे हो। अगर आप हर समय सोच रहे हो कि मैं क्या करना चाहिए था, क्या हमको पहले सिखाया गया था, मुझे वही करना है, अगर आप वही सोच रहे हो तो आप प्रेजेंट के साथ कनेक्ट नहीं हो पाते हो और इसीलिए सामने वाले को एडवांटेज मिल जाता है। अगर आपको नॉलेज है, आपने ट्रेनिंग की है, वो आपके सारे परफॉर्मेंस का एक हिस्सा होना चाहिए और एक हिस्सा आपका होना चाहिए प्रेजेंट में क्या हो रहा है, इस समय मैं क्या कर सकता हूं। और यही चीज ज्यादातर आर्मीज नहीं कर पाती और इसीलिए फिर वो हार जाती है। इस जो प्रेजेंट से कनेक्ट होने वाली बात है, इससे रिलेटेड एक बहुत ही अच्छा सीन है एक मूवी का, द लास्ट समुराई, जिसमें टॉम क्रूज ने काम किया है। बहुत अच्छी पिक्चर है, वो आप देखिए जरूर। उस पिक्चर में एक सीन आता है जब टॉम क्रूज प्रैक्टिस कर रहा होता है लड़ाई की, एक्चुअली वो तलवारबाजी की प्रैक्टिस कर रहा होता है, तो वो लगातार एक समुराई से हार रहा होता है। तो ऑडियंस में टॉम क्रूज का एक दोस्त खड़ा था, वो भी समुराई था। वो जाता है टॉम क्रूज के पास और बोलता है कि सॉरी टू मेनी माइंड। तो टॉम क्रूज को बोलता है टू मेनी माइंड, इसका क्या मतलब है? तो फिर वो बंदा बोलता है mind sword, mind enemy, mind people watching, too many mind, no mind. इसका मतलब वो टॉम क्रूज को कह रहा था कि तुम अपनी तलवार पे ध्यान दे रहे हो, तुम एनिमी पे ध्यान दे रहे हो, तुम लोगों पे ध्यान दे रहे हो, तुम्हारा दिमाग बहुत भटका हुआ है। अपने दिमाग को फोकस करो और सब कुछ भूल जाओ, नो माइंड। इसीलिए चाहे कोई भी जंग हो, चाहे कोई मिलिट्री की जंग हो, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ की जंग हो, प्रेजेंट में रहना बहुत जरूरी होता है।